Hello everyone, next part start होता है यहाँ से कि जिनयोंग कॉकरोच के डर से सुनहू की गोद में आ जाती है। फिर ये जैसे इसकी तरफ देखती है, ये दोनों एक दूसरे को पहचान जाते हैं कि तुम तो वही स्टोर वाले लड़के हो। सुनहू इससे पूछता है कि तुम यहाँ पे मतलब रहने आई हुई हो? तो जिनयोंग कहती है कि मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी, ये बहुत एक लंबी स्टोरी है, अभी मुझे तुम्हारी एक मदद चाहिए। ये सुनहू को अपने घर के अंदर लेकर आती है और उससे कहती है कि कॉकरोच को प्लीज मार दो। सुनहू कॉकरोच को एक पेपर कप के नीचे कर देता है और उसके आसपास स्प्रे करता है। जिनयोंग को खांसी होने लगती है क्योंकि वो स्प्रे की एक पूरी बोतल यहीं पर लगा देता है। तो जिनयोंग इससे पूछती है कि क्या तुम कॉकरोच से डरते हो, तो ये मना करने लगता है। अचानक से पेपर कप हिलता है तो जिनयोंग फौरन सोफे पे चढ़ जाती है। वहीं सुनहू का दिखाया जाता है कि वो खुद भी कॉकरोच से डरता है, लेकिन इतना ज़्यादा स्प्रे करने की वजह से कॉकरोच मर जाता है तो ये उसे फ्लैश आउट कर देता है। फिर सुनू अपने घर जाने लगता है तो जिनयोंग उसे रोकती है और इसके आगे हाथ बढ़ाकर कहती है कि क्यों ना हम दोनों दोस्ती कर ले, वैसे भी तो अब हम दोनों नेबर्स हैं। लेकिन सुनू एक बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड गाय है, वो कहता है कि मुझे नहीं लगता कि ये काम आएगा, आपने मिस्टर कैंग के साथ इतना बुरा किया, उनको इस वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स उठानी पड़ी और इसीलिए मैं आपके साथ दोस्ती नहीं कर सकता। और ये कहकर अपने कमरे में चला जाता है। वहीं जिनयोंग अपना हाथ लेकर खड़ी रह जाती है और कहती है कि इसने मुझे रिजेक्ट कर दिया। फिर नेक्स्ट सीन का दिखाया जाता है कि मिस्टर कैंग के दादा मिस्टर कैंग और हारी को कॉन्सर्ट में छोड़ने आते हैं और कहते हैं कि मुझे बहुत अच्छे से पता है, अगर मैं तुम्हें खुद से आने देता तो तुम बीच रास्ते में ही सही ऑफिस चले जाते। ये इनको बाय करते हैं और फिर हारी और मिस्टर कैंग अंदर की तरफ आने लगते हैं। हारी कहती है कि थोड़ा टाइम वेट कर लेते हैं, जैसे ही आपके दादा चले जाएंगे तो हम भी यहाँ से चले जाएंगे। लेकिन वो जैसे ही पीछे मुड़ती है वो देखती है कि दादा तो यहीं खड़े हैं। तो मिस्टर कैंग कहते हैं मुझे लगता है कि ये तो कॉन्सर्ट के एंड तक यहीं खड़े रहेंगे। अब कॉन्सर्ट स्टार्ट होता है और बहुत ही हैंडसम सा म्यूजिशियन म्यूजिक प्ले करता है। फिर इसका पार्टनर आता है और वो गाना गाता है, उसकी आवाज़ बहुत ही प्यारी है। वहीं हारी मिस्टर कैंग से कहती है कि ये लोग कितना अच्छा गा रहे हैं, तो इनकी आवाज़ मिस्टर कैंग को भी पसंद आती है। फिर वहाँ खड़ा सिंगर कहता है कि आज का हमारा इवेंट है कि जिन लोगों ने यहाँ की सीट बुक करी है उन्होंने एक एक पर्चा यहाँ पर डाला है, हम उसे खोलेंगे और आपके बारे में पढ़ेंगे। ये जैसे ही सीट नंबर रिकॉल करते हैं, ये हारी का सीट नंबर होता है। तो इन दोनों पर लाइट्स ऑन हो जाती हैं और सब इनकी तरफ देखने लगते हैं। सिंगर कहता है कि आपके फ्रेंड ने आपके लिए एक लेटर छोड़ा है, तो वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। आप दोनों की सात साल से दोस्ती है और आप उसकी बहुत जेन्युइन फ्रेंड हैं। जब उसकी गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप हुआ तब भी आपने उसका साथ दिया, लेकिन आज तक आपका खुद का कोई बॉयफ्रेंड नहीं। आपकी बर्थडे पे आपके फ्रेंड ने आपको कॉन्सर्ट के टिकट्स गिफ्ट किए और आपसे कहा कि आप उसके साथ जाएं जिसके साथ आप यहाँ पर आना पसंद करेंगी और वो कोई लड़का हो। हारी जैसे ये बातें सुनती है वो रोने लग जाती है। मिस्टर कैंग समझ जाते हैं और वो इसे अपना रुमाल देते हैं। फिर सिंगर हारी को एक सॉन्ग डेडिकेट करते हैं और वो बहुत ही इमोशनल होता है। कॉन्सर्ट खत्म हो जाता है और हारी बहुत ज़्यादा सैड होती है तो वो बाहर की साइड जाने लगती है। वो सामने से आते हुए कपल से टकराने ही वाली होती है कि मिस्टर कैंग उसे साइड पर कर लेते हैं और इसे कहते हैं कि तुम क्या कर रही हो। फिर ये मिस्टर कैंग का शुक्रिया अदा करती है और कहती है कि आपका रुमाल मैं आपको वॉश कर कर वापस कर दूंगी। मिस्टर कैंग इससे पूछते हैं कि यूजुअली तुम बहुत आसानी से रो जाती हो, है ना? तो हारी पूछती है कि क्या मतलब। मिस्टर कैंग कहते हैं कि उस रात भी तुम रो रही थी। हारी कहती है कि आपने तो कहा था कि आपको आवाज़ नहीं आई थी, इसलिए आपने कॉल कट कर दी थी। जिस पर मिस्टर कैंग कहते हैं कि वो मैंने इसलिए किया क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि शायद तुम उस बारे में बात नहीं करना चाहती और अभी कॉन्सर्ट में मुझे तुम्हारी वजह से बातें सुननी पड़ी क्योंकि तुम रो रही थी और बाकी सारी लड़कियां आपस में बात कर रही थी कि तुम अभी भी उसी लड़के को पसंद करती हो।
फिर ये एकदम शॉक्ड हो जाती है और मिस्टर कैंग से सॉरी कहती है तो वो कहते हैं कि कोई बात नहीं। मिस्टर कैंग इसे पूछते हैं कि क्या तुम वाकई उस लड़की को पसंद करती हो तो हारी हाँ कह देती है। साथ ही कहती है कि मुझे अब कोई पछतावा नहीं, वो अपनी एक्स गर्लफ्रेंड के साथ हो गया है और मैं उन दोनों की खुशी में खुश हूँ। फिर ये मिस्टर कैंग से सॉरी कहती है कि मुझे रेन के बारे में बात नहीं करना चाहिए था। तो मिस्टर कैंग भी इससे माफ़ी मांग लेते हैं कि मैंने भी कुछ ज़्यादा ही ओवर रिएक्ट किया। ये दोनों बात करते हुए आ रहे होते हैं कि अचानक से हारी को भूख लगने लग जाती है। हारी सामने तक बुकी का स्टॉल देखती है तो ये दोनों यहाँ पर आ जाते हैं। ये मिस्टर कैंग को सूप देती है तो वो पीने लगते हैं। ये उनसे पूछती है कि आप तो बिल्कुल रिच गाइस की तरह नहीं हैं, आप ऐसा क्यों नहीं कह रहे कि आपने कभी तकबुकी नहीं खाई? तो मिस्टर कैंग मुस्कुराते हुए कहते हैं कि तुमने मुझे क्या समझा हुआ है, मेरी एक फूड की कंपनी है और हमने एक तकबुकी का प्रोडक्ट भी लॉन्च किया है और इसे चखने के लिए मैं दुनिया भर की तकबुकी खा चुका हूँ। इतने में हारी के पास इसके पेरेंट्स की कॉल आती है और वो इसे डिनर के बारे में पूछते हैं। वहीं सामने कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे होते हैं और बॉल को हिट करते हैं तो बॉल डायरेक्ट आकर हारी के मुंह पर बहुत जोर से लग जाती है। वहीं मिस्टर कैंग हारी को बचाने की कोशिश करते हैं लेकिन इतने में बॉल इसके लग जाती है। फिर मिस्टर कैंग जल्दी से हारी के पास आते हैं और इससे पूछते हैं कि क्या तुम ठीक हो। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि मिस्टर कैंग हारी के लिए बर्फ लेकर आते हैं और कहते हैं कि इसकी सिकाई कर लो। वहीं हारी को दिखाया जाता है कि बहुत जोर से बॉल लगने की वजह से हारी की आंख सूज गई है। मिस्टर कैंग हारी से कहते हैं कि तुम्हें सर्दी तो नहीं लग रही, अगर लगे तो मुझे बता देना। ये दोनों बैठे होते हैं तो हारी मिस्टर कैंग से कहती है कि क्या मैं आपको एक एडवाइस दे सकती हूँ। मिस्टर कैंग के पूछने पर वो कहती है कि हम दोनों फेक रिलेशन में हैं, क्यों ना आप एक रियल रिलेशन ट्राई करें, क्योंकि अगर देखा जाए तो आप एक बहुत अच्छा रिलेशन कर सकते हैं क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा काइंड हैं और क्योंकि हमारा रिलेशन फेक है तो इसका आगे का कोई फ्यूचर भी नहीं है और ये आपके लिए बहुत टाइम वेस्टिंग है और फिर आप शादी भी कर सकते हैं। इसकी ये बातें सुनकर मिस्टर कैंग मुस्कुराने लगते हैं। इतने में हारी की टैक्सी आ जाती है तो वो जाने लगती है, लेकिन फिर रोके मिस्टर कैंग को एक गिफ्ट देती है और कहती है कि मुझे नहीं पता कि इसके अंदर क्या है, ये मुझे कॉन्सर्ट से मिला है, आपने मुझे बर्फ दी तो इसके बदले में मैं आपको दे रही हूँ, लेकिन मैं इतना कह सकती हूँ कि जब भी आप डाउन फील करेंगे तो ये आपको चीयर अप कर देगा। अब नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि हारी अपने घर आ गई है और अपनी आंख पर लगी चोट को देख रही होती है। इतने में मिस्टर कैंग का मैसेज आता है कि आज जो भी कुछ हुआ वो अचानक था लेकिन मुझे मज़ा आया। ये सुनकर हारी मुस्कुराने लगती है। वहीं मिस्टर कैंग जैसे ही गिफ्ट बॉक्स खोलते हैं इनमें से दो कपल टॉयज निकलते हैं और इन पर लिखा होता है कि जब भी आप डाउन फील करो तो मुझसे बात कर लेना। तो मिस्टर कैंग अचानक से हारी की कई बात सोचते हैं कि मुझे फेक रिलेशन के बजाय रियल रिलेशन करना चाहिए। फिर ये डॉल्स उठाते हैं और इनसे पूछते हैं कि तुम दोनों को क्या लगता है कि मुझे क्या करना चाहिए और इनकी तरफ देखकर बहुत ही किलर स्माइल करते हैं। नेक्स्ट सीन सुबह का दिखाया जाता है कि हारी बहुत ज़ोर से चीखती है तो इसके फैमिली मेंबर्स परेशान हो जाते हैं कि इसे पता नहीं क्या हुआ है। फिर हारी जैसे ही रूम से निकल कर आती है और इनकी तरफ देखती है तो ये सब इसे देखकर डर जाते हैं। फिर इसके फादर इसे कहते हैं कि तुम्हारी आंख तो बहुत ज़्यादा सूज गई है। वहीं हारी अपनी आंखों को देख रही होती है कि ये क्या हो गया तो इसके फादर इसके लिए एग लेकर आते हैं और कहते हैं कि अपनी आंखों पर इसे रगड़ लो। फिर ये टेबल पर बैठती है और सोचती है कि क्या अगर मिस्टर कैंग को पता चल गया कि मैं ही शिनग्योम हूँ, कहीं वो मेरी आंख देखकर मुझे पहचान न ले।
अब नेक्स्ट सीन हमें ऑफिस का दिखाया जाता है कि ये भागती हुई लिफ्ट के आगे आती है क्या मैं लेट तो नहीं हो गई। इसके हाथ में एक पैकेट होता है तो ये उसे फाड़ती है और इसमें से बैंडेज निकाल कर अपनी आंख पर रख रही होती है कि इतने में मिस्टर कैंग यहाँ पर आ जाते हैं और इसके हाथ से बैंडेज छूट कर जमीन पर गिर जाता है और यहाँ इसका फेस रिवील हो जाता है। मिस्टर कैंग इसकी तरफ देखकर शॉक्ड हो जाते हैं, लेकिन ये इसे नहीं पहचानते और लिफ्ट के अंदर आ जाते हैं। ये साइड में खड़ी होती है। फिर मिस्टर कैंग इसे कहते हैं कि क्या हुआ, तुम बटन प्रेस नहीं करोगी? ये जैसे ही बटन प्रेस करती है, सुनो मिस्टर कैंग से कहता है कि हम लोगों को टेस्टिंग डिपार्टमेंट में जाना है। ये जैसे ही डिपार्टमेंट का नाम सुनती है ये हैरान हो जाती है क्योंकि इसे खुद भी वहीं पर जाना है। कैफेटेरिया का सीन दिखाया जाता है कि यहाँ पर फूड की टेस्टिंग चल रही होती है। इतने में मिस्टर कैंग आते हैं तो सब इनको देखकर खड़े हो जाते हैं। फिर इनके कोलीग इन्हें मिनवू के बारे में बताते हैं तो मिस्टर कैंग अपने आप को उससे इंट्रोड्यूस करवाते हैं। फिर ये मिनवू के हाथ से बनाई हुई डम्पलिंग्स ट्राई करते हैं और एकदम चुप हो जाते हैं तो सब इनकी तरफ देखने लगते हैं। ये उससे कहते हैं कि तुम्हें तो बिल्कुल भी टेस्ट का पता नहीं, लेकिन फिर अचानक कहते हैं कि ये तुमने बहुत ज्यादा अच्छा बनाया है। ये सुनते ही सारा डिपार्टमेंट खुश हो जाता है। वहीं हारी का सीन दिखाया जाता है कि वो वॉशरूम में बैठी है और इसकी कुलीग इसे मैसेज कर कहती है कि आपका पेट का दर्द कैसा है, कि क्या मैं आपको मेडिसिन ला के उसे रिप्लाई करती है कि खाना कैसा लगा, लेकिन वो कोई आंसर नहीं देती।
ये दूँ।
वहीं बाहर दो लड़कियां बात कर रही होती है कि मिनवू की डम्पलिंग सबको बहुत पसंद आई, तो ये सुनकर हारी बहुत खुश होती है। अब रात का सीन दिखाया जाता है कि हारी मिनवू के पास आती है उसे ही बताने के लिए कि तुम्हें अप्रूव कर दिया गया है। तो मिनवू इससे कहता है कि तुम्हें मेरा खाना कैसा लगा, तुमने तो चक्कर भी नहीं बताया। तो हारी कहती है कि तुम तो अच्छे से जानते हो, मुझे तुम्हारा खाना परफेक्ट लगता है। फिर वो इससे कॉन्सर्ट के बारे में पूछता है कि अच्छा मुझे ये तो बताओ कि तुम किसके साथ गई थी, ज़रूरन तुम जिनयोंग के साथ गई होगी। तो हारी से कहती है नहीं, मैं एक लड़के के साथ गई थी। ये सुनकर मिनवू शॉक्ड हो जाता है और इसे कहता है कि तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड भी है, तुमने तो मुझे कभी नहीं बताया। तो हारी कहती है कि नहीं, बस हम बेयरली एक दूसरे को जानते हैं। फिर मिनवू कहता है कि कभी उसे मुझसे मिलवाने लेकर आना, मैं उसे अच्छे से देखूंगा। तो हारी कहती है कि तुम मुझे छोड़ो और अपनी गर्लफ्रेंड पर तवज्जो दो। लेकिन मिनवू को ये सुनकर कुछ खास अच्छा नहीं लगता। साथ ही जिनयोंग का दिखाया जाता है कि वो मिनवू के रेस्टोरेंट के बाहर आती है तो वो सामने कार से सुनहू को उतरता हुआ देखती है, लेकिन उसे लगता है कि ये कोई और है। लेकिन वो जैसे ही मिस्टर कैंग को कार से उतरता हुआ देखती है वो डर जाती है और कहती है कि ये दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हैं। मिस्टर कैंग और सुनहू मिनवू के रेस्टोरेंट आते हैं और हारी ने जैसे ही देखती है वो नीचे छुप जाती है और यहाँ से छुपके छुपके निकलने की करती है। मिनवू कहता है कि हारी अभी तो यहाँ पर थी, अब पता नहीं कहाँ चली गई। ये मिस्टर कैंग और सोनू को टेबल पर बिठाता है और हारी को कॉल करता है। हारी का फोन रिंग होता है तो मिस्टर कैंग एकदम शॉक्ड हो जाते हैं कि ये तो वही रिंग ट्यून है जो शिनग्योम के मोबाइल में लगी हुई थी। इतने में हारी कॉल उठाती है तो मिनवू उससे पूछता है कि तुम कहाँ हो, लेकिन हारी रेस्टोरेंट से बाहर आ जाती है और कहती है कि मुझे जल्दी घर के लिए निकलना पड़ा, वहाँ पर मेरी जरूरत थी। अब इनके रेस्टोरेंट का सीन दिखाया जाता है कि जिनयोंग और हारी साथ बैठी हैं। तो जिनयोंग इसे बताती है कि वो जो स्टोर वाला लड़का था वो मिस्टर कैंग के सेक्रेटरी थे। ये सुनकर हारी शॉक्ड हो जाती है। जिनयोंग इसे जैसे ही बताती है कि उसने मुझसे दोस्ती करने के लिए रिजेक्ट कर दिया, तो ये सुनकर हारी हंसने लगती है। फिर जिनयोंग मिस्टर कैंग को बुरा भला कहने लगती है कि ये सब कुछ उन्हीं की वजह से हो रहा है। तो हारी कहती है कि वो इतने बुरे इंसान नहीं है। तो जिनयोंग हारी से कहती है कि कहीं तुम्हें उनसे मोहब्बत तो नहीं हो गई कि तुम उनके बारे में बुराई भी नहीं सुन सकती।
वहीं मिस्टर कैंग का दिखाया जाता है कि वो मिनवू से पूछते हैं कि तुम दोनों कॉलेज फ्रेंड्स हो, लेकिन मुझे एक बात पर हैरत है कि सात साल हो गए और तुम दोनों का रिलेशन नहीं हुआ। मिनवू ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है कि आप क्या कह रहे हैं। तो मिस्टर कैंग जवाब देते हैं कि सात सालों में हो सकता है कि किसी एक के दिल में आपके लिए फीलिंग्स हो गई हो। और ये बोलते हुए हारी के बारे में सोचते हैं कि वो भी अपने फ्रेंड को सात सालों से पसंद करती थी। अब कार का सीन दिखाया जाता है कि मिस्टर कैंग हारी की रिंगट्यून के बारे में सोच रहे होते हैं। तो सुनहु उससे कहता है कि आपने पसंद करने वाली बात शेफ से क्यों कही? क्या आपको किसी ने कुछ कहा है कि शिनहारी इसे सात साल से पसंद करती है? तो मिस्टर कैंग सोचते हैं कि शिनहारी और शिनग्योम दोनों ही एक जैसी हैं। अब नेक्स्ट सीन जिनयोंग के घर का दिखाया जाता है कि वो लिफ्ट का वेट कर रही है। इतने में यहाँ पर सुनहु आता है और इसको देखते ही वो रास्ता बदल लेता है और सीढ़ियों से जाने लगता है। ये देखकर जिनियों को बहुत हैरत होती है तो वो भागते हुए इसके पीछे जाती है और इसे रोक कर कहती है कि तुम मुझे अवॉइड क्यों कर रहे हो? तुम मुझे बताओ कि क्या मैं कोई वायरस हूँ कि तुम मेरे साथ लिफ्ट में भी नहीं जा सकते? तो सुनहु इससे कहता है कि एक्चुअली ऐसी बात नहीं है, मेरे हाथ में कचरा है और मैंने सोचा कि अगर मैं तुम्हारे साथ लिफ्ट में जाऊंगा तो तुम्हें स्मेल की वजह से प्रॉब्लम होगी। तो जुनियोंग कहती है कि बेशक जो भी हो, मैंने मिस्टर कैंग के साथ जो भी किया उसके लिए मैं माफ़ी मांग चुकी हूँ, अब क्यों ना हम दोनों दोस्त बन जाएं। लेकिन सुनू के दिल में अभी भी कुछ आता है और वो इसे साफ मना कर देता है कि मुझे नहीं लगता कि हम दोनों दोस्त बन पाएंगे और ये कहकर यहाँ से चला जाता है। वहीं जिनियोंग गुस्से से बोलती है कि कहीं ये मिस्टर कैंग का भाई तो नहीं है, तो फिर ये उनके साथ इतना लॉयल क्यों है। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि मिस्टर कैंग के घर के बाहर कार रुकती है और उसमें से सुनहु उतरता है और घर के अंदर आता है। वो रूम में आता है और इधर उधर देखने लगता है। यहाँ पर उसके बचपन की पिक्चर्स रखी होती हैं जिसमें वो और मिस्टर कैंग साथ हैं। इससे हमें पता चलता है कि मिस्टर कैंग और सुनहु बचपन से एक दूसरे के साथ हैं। फिर ये एक और पिक्चर उठाता है और उसे देखने लगता है तो हमें पता चलता है कि ये एक अनाथ बच्चा था और मिस्टर कैंग के दादा ने इसे गोद लेकर इसे पाला है। इतने में मिस्टर कैंग आते हैं और इससे कहते हैं कि क्यों ना तुम अपने वापस कमरे में शिफ्ट हो जाओ। तो ये कहता है कि मैं ऑफिस में तो टॉर्चर होता हूँ, मैं यहाँ पर टॉर्चर होना नहीं चाहता और ये कहकर चले जाता है और मिस्टर कैंग हंसने लगते हैं। अब डाइनिंग टेबल का सीन दिखाया जाता है कि मिस्टर कैंग के दादा बहुत ज़्यादा खुश हैं और कह रहे हैं कि कितना टाइम हो गया है कि हम दोनों ने साथ मिलकर खाना नहीं खाया। वो मिस्टर कैंग से कहते हैं कि तुम जल्दी से शादी कर लो ताकि मेरे पोता पोती हो जाएं, अब क्या फ़ायदा हम इतने अमीर हैं और मुझे अकेले बैठकर खाना खाना पड़ता है। वो कहते हैं कि बस मैं एक मरतबा अपने पोता पोती के साथ खाना खा लूँ फिर मैं सुकून से मर जाऊँगा। तो मिस्टर कैंग कहते हैं कि आप पिछले बीस सालों से यही बात कह रहे हैं। तो इस पर इनके दादा कहते हैं कि या तो तुम दोनों शादी कर लो या तो हम लोग हफ्ते में दो मरतबा साथ खाना खाएंगे। ये बात सुनते ही मिस्टर कैंग और सुनू शॉक्ड हो जाते हैं और वो कहते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता, एक्चुअली मेरा स्केड्यूल बिल्कुल फुल है इसलिए हम हफ्ते में दो मरतबा साथ खाना नहीं खा सकते। वो सुनू की तरफ इशारा करके कहते हैं कि तुम भी कुछ बोलो। तो सुनू कहता है कि एक्चुअली मेरा घर भी काफ़ी दूर है और मैं बहुत ज़्यादा थक जाता हूँ इसलिए डेली ज़रा मुश्किल होगा। लेकिन इनके दादा फोर्स करने लगते हैं तो मिस्टर कैंग सुनू से अपना स्केड्यूल पूछते हैं। सुनू मोबाइल निकाल कर स्केड्यूल बताने लगता है तो दादा हाथ से मोबाइल ले लेते हैं और एकदम से शॉक्ड होकर मिस्टर कैंग से पूछते हैं कि इस हफ्ते को क्या है, क्या तुम भूल गए हो। दादा मिस्टर कैंग को याद दिलाने की कोशिश करते हैं लेकिन मिस्टर कैंग को तो बिल्कुल भी कुछ याद नहीं होता। वहीं सुनू ने इशारा करने की कोशिश करता है लेकिन वो समझ नहीं पाते और ये दादा देख लेते हैं। वो मिस्टर कैंग को डांटते हैं और कहते हैं कि तुम ये कैसे भूल सकते हो कि तुम्हारी और शिनगुएम की एक साल की एनिवर्सरी है। मिस्टर कैंग मोबाइल में देखते हैं और वो खुद भी शॉक्ड हो जाते हैं। अब मिस्टर कैंग वापस जा रहे होते हैं तो इनके दादा इनसे कहते हैं कि तुम अपनी एनिवर्सरी के बारे में कैसे भूल सकते हो। वो मिस्टर कैंग को मारने लगते हैं तो वो साइड में हो जाते हैं।
तो दादा को गुस्सा आता है और वो कहते हैं कि मुझे तो लगता है कि तुम्हें उसी दिन समझ आएगा जब शिनग्योम तुम्हें डंप कर देगी। वो मिस्टर कैंग से कहते हैं कि अब मैं ही तुम्हारे लिए डेट अरेंज करूंगा, तुम अपना सारा स्केड्यूल क्लियर कर दो और हफ्ते वाले दिन तुम उसके साथ डेट पर जाओगे। ये कहकर वो अंदर चले जाते हैं और मिस्टर कैंग सुनू से पूछते हैं कि मेरे स्केड्यूल के बारे में बताओ। स्केड्यूल काफ़ी बिजी होता है लेकिन मिस्टर कैंग क्लियर करने का बोल देते हैं और इस बात पर सुनू को काफ़ी हैरत होती है। अब नेक्स्ट सीन हमें बस का दिखाया जाता है कि शिनग्यूम और उसका डिपार्टमेंट शूटिंग प्लेस पर जा रहा है और ये लोग आपस में बात कर रहे हैं कि इनकी वीडियो यूट्यूब पर आएगी। फिर कुछ देर बाद का दिखाया जाता है कि ये लोग शूटिंग प्लेस पर पहुंच गए हैं और साथ ही मिस्टर कैंग के दादा का दिखाया जाता है कि वो भी किसी बिजनेस डील की वजह से इसी जगह पर आए हुए हैं। वो वापस घर जा रहे होते हैं कि रास्ते में अपनी कंपनी की बस देखते हैं तो यहाँ पर रुक जाते हैं। साथ ही दिखाया जाता है कि यहाँ पर शूटिंग चल रही है और शूटिंग बहुत अच्छे से होने की वजह से दादा बहुत खुश होते हैं और इनके लिए क्लैप करते हैं। हारी जैसे ही दादा को देखती है वो एकदम से शॉक्ड हो जाती है और उसकी आंखों पर कवर भी नहीं लगा होता, तो वो एकदम पीछे मुड़ जाती है और अपने बालों से अपना फेस कवर कर लेती है। अब इनकी शूटिंग खत्म होती है तो सब खाना खा रहे होते हैं, लेकिन हारी दादा की वजह से बहुत डरी हुई होती है। वहीं मिस्टर कैंग के दादा इनके डायरेक्टर से बात कर रहे होते हैं और वो जैसे ही हारी की तरफ देखते हैं तो हारी अपना फेस कवर कर लेती है और वो भी कहते हैं कि इसे पता नहीं क्या हुआ है। इतने में यहाँ पे फोन रिंग होता है तो दादा को पता चलता है कि यहाँ पर किसी का मोबाइल रखा हुआ है और ये मोबाइल इत्तेफाक से हारी का होता है। तो इसके डायरेक्टर इसे यहाँ पर बुलाती हैं और मोबाइल लेकर जाने का कहती हैं। ये जल्दी से अपने बालों को कवर करके यहाँ पे आती है, लेकिन इतने में कॉल आ जाती है तो दादा मोबाइल को देखने लगते हैं। ये मिस्टर कैंग की कॉल होती है। वो हारी को कॉल कर रहे होते हैं लेकिन हारी रिसीव नहीं कर पाती। हारी जैसे ही दादा के हाथ से मोबाइल लेती है वो डर जाती है और बहुत स्पीड से यहाँ से भागती है। वहीं इसके कुलीग्स भी इसकी तरफ देख रहे होते हैं कि इसे पता नहीं क्या हुआ है। ये भागते हुए वॉशरूम की साइड पर आती है और फिर मिस्टर कैंग को कॉल करती है। वहीं मिस्टर कैंग का दिखाया जाता है कि वो हारी की कॉल का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही कॉल आती है वो ये दिखाते हैं कि वो थोड़ा बिजी हैं, इसलिए कॉल को थोड़ा लेट रिसीव करते हैं। फिर हारी से पूछते हैं कि तुमने मेरी कॉल रिसीव क्यों नहीं की, तो हारी कहती है कि हमारी कंपनी में मोबाइल यूज़ करना अलाउ नहीं है। फिर मिस्टर कैंग हारी से पूछते हैं कि अच्छा मुझे ये बताओ कि क्या तुम्हारी आंख ठीक है, तो हारी कहती है कि हाँ। वो इससे पूछते हैं कि सैटरडे को क्या है, तो हारी समझ जाती है और कहती है कि हमारी फेक वन ईयर एनिवर्सरी है। मिस्टर कैंग जैसे ये सुनते हैं वो मुस्कुराते हैं कि यार तुम तो मुझसे अच्छी हो, तुम्हें ये बात याद रही। वो हारी से कहते हैं कि क्या तुम आज मेरे साथ डिनर करोगी, तो हारी उन्हें मना कर देती है कि मैं बिजनेस ट्रिप पर आई हुई हूँ। फिर मिस्टर कैंग कहते हैं कि चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें कल कॉल करूँगा। वहीं मिस्टर कैंग के दादा का दिखाया जाता है कि उनके पेट में दर्द हो रहा है तो वो वॉशरूम की तरफ आते हैं और दादा को वॉशरूम तक हारी के कुलीग लेकर आते हैं और वो इसका गेट खटखटा के कहते हैं कि तुम जल्दी बाहर आ जाओ, और ये कहकर वो यहाँ से चले जाते हैं। हारी जैसे ही गेट खोलती है वो दादा को देखकर शॉक्ड हो जाती है और गेट वापस बंद कर लेती है। वहीं दादा चीखने लगते हैं कि मुझे अंदर जाना है, प्लीज बाहर आ जाओ। लेकिन हारी क्योंकि बहुत डरी हुई होती है तो वो गेट नहीं खोलती कि दादा को मेरी असलियत के बारे में पता ना चल जाए। दादा इससे मिन्नत करते हैं कि प्लीज खुदा के वास्ते मुझे एक मिनट के लिए अंदर जाने दो, लेकिन हारी गेट नहीं खोलती तो दादा गेट को पकड़ते हैं और खींचने लगते हैं, लेकिन इतने में हारी गेट खोल देती है। दादा डिसबैलेंस हो जाते हैं और वो पीछे की साइड गिरने लगते हैं। हारी उन्हें पकड़ना चाहती है लेकिन वो अपना फेस भी कवर करती है और फेस कवर करने के चक्कर में वो दादा का हाथ छोड़ देती है और वो बहुत जोर से जमीन पर गिर जाते हैं।
वो पानी से भरे टब में गिरते हैं, जिसकी वजह से इनके सारे कपड़े गीले हो जाते हैं। इतने में हारी के कुलीग भागते हुए आते हैं और दादा को उठाते हैं कि उन्हें क्या हो गया, क्योंकि दादा की पैंट गीली हो चुकी है तो वो अपनी पैंट उतारते हैं और दादा को अपने कपड़े पहना देते हैं। फिर दादा घर वापस जाने लगते हैं, लेकिन वो हरी की तरफ देखते हैं और उन्हें बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो उसे कुछ नहीं कहते और यहाँ से चले जाते हैं। वही हारी अपने सारे कुलीग से माफी मांगती है। नेक्स्ट सीन मिस्टर कैंग के ऑफिस का दिखाया जाता है कि इनकी एम्प्लॉय जो कि काफी अच्छी बनी होती है, वो कहती है कि आए मैं आपको बिहाइंड द सीन भी दिखाती हूँ, वो बहुत अच्छा बना हुआ है। मिस्टर कैंग जैसे ही देखते हैं वो शॉक्ड हो जाते हैं क्योंकि सामने हारी खड़ी होती है। सो गाइस अब तक के लिए इतना ही। अब देखना यह है कि क्या मिस्टर कैंग को पता चल जाएगा कि शिन हारी ही शिन ग्योन हारी ने जो इतना बड़ा झूठ बोला है मिस्टर कैंग उसे माफ भी कर पाएंगे या नहीं, ये आपको पता चलेगा नेक्स्ट पार्ट में।
और है। ये।
जब तक के लिए स्टे ट्यून, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye and thank you so much for watching.